ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा सदैव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे। दोस्तों 22 फ़रवरी 2024 को गुरुवार के दिन पुष्य नक्षत्र का एक दुर्लभ और बहुत ही शुभ संयोग आपको प्राप्त हो रहा है और गुरुवार के दिन जब पुष्य नक्षत्र होता है तो इसे गुरु पुष्य योग कहा जाता है, जो कि अत्यंत श्रेष्ठ और दुर्लभ संयोग में माना जाता है। इस समय में अगर आप कोई भी उपाय करते हैं आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए या फिर किसी भी मनोकामना के लिए कोई भी मंत्र जप करते हैं, कोई भी उपाय करते हैं, तो ऐसा कहा जाता है कि उस कर्म का, उस शुभ कर्म का फल बहुत जल्दी मिलता है और जन्म जन्मांतर तक उसका शुभ फल आपको प्राप्त होता है, क्योंकि इस समय में किया गया शुभ कर्म संचित हो जाता है जन्म जन्मांतर के लिए। इसलिए इस योग को लक्ष्मी प्रदायक योग माना जाता है। इस समय में अगर धन प्राप्ति के लिए, धन की समृद्धि के लिए, अपनी आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए अगर कोई भी उपाय किया जाता है तो जन्म जन्मांतर तक धन की वृद्धि होती रहती है, घर में धन संचय होता रहता है और जो भी आपकी परेशानियां होती हैं आर्थिक, वो बहुत जल्दी समाप्त हो जाती हैं। इसलिए आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कुछ बहुत ही अचूक उपाय। जी हाँ, कई सारे उपाय शेयर करूंगी। आप अपनी सुविधा के अनुसार कोई सा भी उपाय कर सकते हैं या कितने भी उपाय कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपसे बात करूंगी कि इस समय में आप क्या-क्या कर सकते हैं, कौन-कौन से कार्य आप इस समय में कर सकते हैं और कौन से कार्य गुरु पुष्य नक्षत्र में नहीं करने चाहिए। सारी जानकारी आपको गुरु पुष्य योग से संबंधित आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देख लीजिए। अच्छी लगे वीडियो तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। यही एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो ज़रूर ही किया कीजिए। तो सबसे पहले जानते हैं कि पुष्य नक्षत्र कब से प्रारंभ होगा और कब समाप्त हो रहा है। देखिए, पुष्य नक्षत्र का प्रारंभ होगा सुबह छह बजकर चौवन मिनट पर, मतलब सूर्योदय के साथ ही गुरु पुष्य योग का संयोग आपको प्राप्त हो जाएगा। पुष्य नक्षत्र उसी समय से आपको मिल रहा है और समाप्त होगा शाम को चार बजकर तिरालीस मिनट पर। तो पूरे दिन का मतलब काफी लंबा समय आपको प्राप्त हो रहा है पुष्य नक्षत्र का। तो बात करेंगे उपाय के बारे में, लेकिन उससे पहले जानते हैं कि इस समय का लाभ आप कैसे कैसे ले सकते हैं, क्या-क्या कार्य हैं जो आप इस समय में कर सकते हैं। तो देखिए, अगर आप कोई भी कार्य प्रारंभ करना चाहते हैं, कोई भी कार्य मतलब कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं, कोई नई दुकान खोलना चाहते हैं, कोई भी नया कार्य आप प्रारंभ करना चाहते हैं, तो उसके लिए अगर आपको शुभ मुहूर्त की तलाश थी, चाहते थे कि बहुत शुभ मुहूर्त में हम कार्य प्रारंभ करें, तो ये दिन होगा 22 फरवरी का, और सुबह से लेकर और शाम को चार बजकर तिरालीस मिनट तक, जिस समय में आप अपना कोई भी कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप बैंक अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो कल का दिन बहुत श्रेष्ठ है, आप चाहें तो बैंक अकाउंट भी खुलवा सकते हैं। खरीदारी कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की किसी भी वस्तु की खरीदारी इस समय में की जा सकती है। विशेष रूप से आज जो खरीदारी की जाती है सोने या चांदी की, ऐसा कहा जाता है कि अगर हम इस समय में धन खरीदते हैं, जैसे कि कीमती धातुएं खरीदते हैं, तो लक्ष्मी माता उसी रूप में आपके घर में विराजित हो जाती हैं। धन के स्वरूप में, सोने और चांदी के स्वरूप में, स्थिर लक्ष्मी के रूप में आपके घर में माता विराजित होती हैं।
इसलिए बहुत से लोग आज के दिन सोने या फिर चांदी खरीदते हैं। जैसे भी जिसकी सुविधा होती है, देखिए ये तो धन की बात है, अगर आपके पास पैसा होगा तो आप कभी भी सोने या चांदी खरीद सकते हैं। मान लीजिए आपके पास पैसा नहीं हो और आप सोने या चांदी नहीं खरीद पाते हैं, तो भी अगर आप कुछ खरीदना चाहते हैं तो पीतल खरीद सकते हैं। पीतल का एक छोटा सा दिया खरीद सकते हैं, एक छोटी सी कटोरी खरीद सकते हैं भगवान को भोग लगाने के लिए, ठीक है। तो देखिए, खरीदारी करना ना करना ये बिल्कुल आपकी अपनी इच्छा पर निर्भर करता है। खरीदारी आप कर सकते हैं, करना चाहें तो। ये इस समय का एक संयोग होता है, दुर्लभ संयोग होता है गुरु पुष्य नक्षत्र का। इस समय में आप वस्त्रों की खरीदारी कर सकते हैं, धातुओं की खरीदारी कर सकते हैं, सोने चांदी की खरीदारी कर सकते हैं, वाहन खरीद सकते हैं अगर आप खरीदना चाहते हैं तो, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, मतलब ज़मीन खरीदना चाहते हैं, घर खरीदना चाहते हैं और उसका अगर आपको अभी कुछ एडवांस देना हो तो इस समय में आप दे सकते हैं। या फिर घर की रजिस्ट्री के लिए अगर आप कोई शुभ मुहूर्त ढूंढ रहे थे तो ये समय है जिस समय में आप अपने घर की रजिस्ट्री करवा सकते हैं, ज़मीन की रजिस्ट्री करवा सकते हैं। मतलब कोई भी शुभ कार्य जो आप करना चाहते हैं, शुभ मुहूर्त अगर आप ढूंढ रहे हैं बहुत समय से, तो ये अत्यंत श्रेष्ठ और अत्यंत शुभ मुहूर्त है। इस समय में आप अपना कोई भी कार्य कर सकते हैं। अब जैसे कि खरीदारी में अगर आप बहुत कुछ नहीं खरीद पाते हैं, देखिए कुछ ना कुछ ज़रूर खरीदना चाहिए। जब भी कोई शुभ समय आता है तो उस शुभ समय का लाभ हमें ज़रूर लेना चाहिए, उस एनर्जी को यूज करना चाहिए। तो इसके लिए अगर आप बहुत कुछ नहीं कर पाते हैं, अपने घर में आप चावल खरीद सकते हैं, चने की दाल खरीद सकते हैं, और कुछ नहीं तो आप साबुत हल्दी खरीद कर घर में ला सकते हैं। कुछ ना कुछ माँ लक्ष्मी के स्वरूप में बाहर से घर में लेकर आइए, जिससे कि लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से वास करें। ठीक है, तो ये तो खरीदारी की बात हुई। अगर आप कुछ खरीदना चाहते हैं तो अपनी सुविधा के अनुसार कोई भी वस्तु खरीद सकते हैं। अब बात करें कि गुरु पुष्य योग है, खरीदारी के अलावा क्या कर सकते हैं। देखिए, खरीदारी के अलावा जो सबसे ज़रूरी कार्य है, मतलब खरीदारी ना भी करें तो भी चलेगा, लेकिन ये सभी कार्य अगर आप कर लेते हैं तो विश्वास कीजिए आप जन्म जन्मांतर के लिए पुण्य फल संचित कर लेंगे। और फिर माता लक्ष्मी, माता सरस्वती, माता काली, दुर्गा सब आपके घर में स्थायी वास करती हैं, क्योंकि देखिए शुभ कर्म ही हमारे साथ चलते हैं और शुभ कर्मों का फल हमें किसी न किसी स्वरूप में भगवान देते हैं। तो आपको कुछ जरूरी कार्य है जो कल करना है, जैसे कि आपको अपने घर की तुलसी में थोड़ा सा कच्चा दूध अर्पित करना है। परिवार का हर सदस्य सुबह जल्दी स्नान कर ले, गंगा जल मिश्रित जल से स्नान कर ले हर कोई, और थोड़ा थोड़ा मतलब एक एक ड्रॉप भी हो सके तो कच्चे दूध को तुलसी में डालना है, तुलसी की जड़ में डालना है। इससे माता लक्ष्मी सुख समृद्धि संतान सौभाग्य सब प्रदान करती हैं। तो ये कार्य सबको करना है। प्रयास कीजिए परिवार का हर सदस्य करे, हर सदस्य नहीं करता है तो घर का मुखिया तो जरूर ही कर ले। अब दूसरा कार्य आपको करना है, थोड़ा सा चावल लेना है। उस चावल में आपको थोड़ी सी हल्दी मिलानी है और हल्का सा पानी डालकर, मतलब बिल्कुल अपने हाथ को गीले करके चावल को पीला कर लीजिए। अब इस चावल में से घर में जितने भी सदस्य हैं सबसे स्पर्श कराकर या सबसे कहिए एक एक मुट्ठी पक्षियों के निमित्त अपनी छत पर, बालकनी में जहां भी पक्षी आते हैं वहां पर अपनी सुविधा के अनुसार डलवा दीजिए। इससे पक्षियों का भोजन हो जाएगा, सबके हाथ से दान निकल जाएगा। किसी भी प्रकार की गुरु से संबंधित परेशानी है तो समाप्त होती है। और ये उपाय अगर आप करते हैं गुरु पुष्य योग में तो विश्वास कीजिए माता लक्ष्मी आपके घर में श्री हरि विष्णु सहित स्थिर वास करती हैं। तो ये कार्य सबको करना है, परिवार के हर सदस्य से करवा लीजिए।
अगला कार्य आपको करना है कि अपने घर के मुख्य द्वार पर हल्दी से स्वास्तिक बनाना है। हल्दी में थोड़ा सा गंगा जल, गुलाब जल मिला लीजिए और मुख्य द्वार पर दोनों तरफ स्वास्तिक बना लीजिए और उस स्वास्तिक का धूप दीप दिखाकर पूजन कर लीजिए। बिना पूजन किए स्वास्तिक बनाने का कोई लाभ नहीं होता है, क्योंकि स्वास्तिक जो होता है भगवान गणेश की लिखित प्रतिमा होती है। भगवान गणेश लिखित रूप में विराजमान आपके घर के मुख्य द्वार पर हो जाते हैं। तो अगर आप उनकी पूजा करते हैं तभी आपको लाभ होगा। इससे क्या होगा, आपके घर में शुभता आती है, मांगलिक कार्य आपके घर में प्रारंभ होते हैं, कोई भी परेशानी आपके जीवन में हो समाप्त हो जाती है, क्योंकि भगवान गणेश आपके घर की रक्षा के लिए आपके मुख्य द्वार पर विराजित हैं, तो कोई भी नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश कर ही नहीं सकती है। तो ये कार्य भी सबको करना है। इसके बाद थोड़ी सी हल्दी लीजिए, थोड़े से पानी में और गंगा जल में मिला लीजिए और इस जल का, इस हल्दी मिश्रित जल को अपने घर में छिड़काव कीजिए। पूरे घर में, घर के हर कोने में, अगर आपका व्यापारिक स्थल है, कहीं दुकान है, तो वहां पर भी आपको इस हल्दी मिश्रित जल का छिड़काव करना है। गंगा जल हो तो ठीक है, नहीं हो तो आप गुलाब जल मिला सकते हैं, वो भी नहीं हो तो शुद्ध जल ले लीजिए और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, शुद्ध जल को ही आप अभिमंत्रित कर लेंगे इस मंत्र से, दो चार बार मंत्र बोलेंगे तो, और फिर आप इसी मंत्र के द्वारा पूरे घर में घूमते हुए और पूरे घर में इस जल का छिड़काव कर लीजिए भगवान श्री विष्णु के मंत्रों के द्वारा। तो आपका घर हर प्रकार की बुरी नज़र से बच जाता है और घर में शुभता आती है। अगर किसी भी प्रकार का कलह क्लेश हो समाप्त होता है, कोई भी रोग व्याधि हो तो समाप्त होती है, किसी भी प्रकार की आर्थिक तंगी हो वो भी समाप्त होती है। मतलब ये छोटा सा उपाय बिना किसी खर्चे का उपाय, रामबाण उपाय है। और ये उपाय मैंने पहले भी वीडियो में बता रखा है, जिसे कई लोगों ने कर रखा है, आप में से कई दर्शकों ने किया भी है और उनके अभी भी कमेंट्स पड़े होंगे वहाँ वीडियो के नीचे, जिनमें उन्होंने बताया है कि उनके घर में कितना चमत्कारी परिवर्तन इस हल्दी मिश्रित जल से हो गया है। ठीक है, तो ये उपाय सबको करना चाहिए। हर बृहस्पतिवार को आप कर सकते हैं। अभी गुरु पुष्य योग से प्रारंभ कर लीजिए और हर बृहस्पतिवार को कीजिए। विश्वास कीजिए, पाँच से सात बृहस्पतिवार बीतते बीतते आपके जीवन में परिवर्तन ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। बृहस्पतिवार का दिन है, गुरु पुष्य योग का संयोग है, तो आपको अपने घर में कुछ बेसन की चीज़ ज़रूर बनानी चाहिए। हो सके तो आप मीठी चीज़ बना लीजिए, जैसे कि बेसन का हलवा, बेसन की बर्फी, ऐसा कुछ बना सकते हैं। कढ़ी भी बना सकते हैं, कढ़ी चावल तो आज ज़रूर बनना चाहिए, बृहस्पतिवार है। तो खाने में भी आपके बृहस्पति का संयोग हो, इस प्रकार का जरूर कार्य कीजिए आप। मतलब कुछ ना कुछ बेसन की चीज़ बननी चाहिए आपके घर में, आप जो भी बनाना चाहें बना सकते हैं। ये जितनी चीज़ें मैंने आपको बताई, ये सभी चीज़ें आपको हर बार जब गुरु पुष्य योग आता है तो आपको करना ही चाहिए। अब बात करें कुछ विशेष उपाय के बारे में, जो कि अगर आप चाहें तो कर सकते हैं। मतलब किसी भी प्रकार की परेशानी आपके जीवन में बृहस्पति से संबंधित है, जैसे कि धन प्राप्ति में बहुत अधिक बाधाएं आ रही हैं, घर में धन संचय नहीं हो पाता है, धनागमन के लिए कोई रास्ता नहीं है, नौकरी और व्यापार में परेशानियां आ रही हैं, शिक्षा में परेशानियां आ रही हैं, या फिर संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है किसी को, या विवाह में बहुत अधिक परेशानियां हैं, विवाह हो गया है तो दाम्पत्य जीवन में परेशानी है, मतलब किसी भी प्रकार की परेशानी बृहस्पति से संबंधित है तो ये कार्य आपको ज़रूर करना है। आपको अपने घर के आसपास कहीं पर भी केले का पौधा दिखाई दे तो आज, मतलब आज बुधवार के दिन शाम के समय जाकर और थोड़ा सा जल, एक सिक्का सुपारी लेकर जाइए, थोड़ा अक्षत लेकर जाइए और उस केले के पौधे में आपको जल अर्पित करना है, सिक्का सुपारी वहां रख देना है और प्रार्थना करना है हाथ जोड़कर कि हे वनस्पति देवता, आपको मैं कल अपने घर में लेकर जाऊंगा गुरु पुष्य नक्षत्र में, आप मेरे साथ चलें और मेरी परेशानी को दूर करें। अब यहाँ पर आपको अपनी परेशानी बोलनी है, जिस भी चीज़ के लिए आप लेकर आना चाहते हैं, जैसे कि अगर संतान प्राप्ति के लिए ला रहे हैं तो संतान प्राप्ति की कामना के लिए आपको प्रार्थना करना है, धन प्राप्ति के लिए, शिक्षा के लिए, या फिर किसी भी प्रकार अगर बहुत सारी परेशानियां हैं तो आप ऐसा भी कह सकते हैं कि मेरे जीवन की प्रत्येक समस्या के समाधान के लिए मैं वृक्ष देवता आपसे प्रार्थना करता हूं कि आप मेरे घर चलें और मेरी परेशानियों को दूर करें। अगर बहुत सारी परेशानी है तो इस प्रकार से एक साथ ही आप बोल सकते हैं। तो मतलब आज आप निमंत्रण देकर आ जाएंगे पौधे को और फिर कल जाएंगे और कल सुबह आप थोड़ी सी जड़ वहां से लेकर आएंगे। अब गुरु पुष्य योग पूरे दिन का है, सुबह से लेकर शाम तक का है। आप स्नान कर लीजिए जाने से पहले, स्नान करके साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर लीजिए। घर में कोई पूजा करने वाला है तो कोई और भी पूजा कर सकता है, अगर आप ही कर रहे हैं तो आप सुबह की पूजा अपने घर की करके जाएंगे, दिया जलाकर जाएंगे घर के मंदिर में और फिर केले के पौधे के पास जाकर पौधे की विधि विधान से पूजा करेंगे, जैसे कि हल्दी मिश्रित जल, जल में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर पौधे की जड़ में अर्पित करेंगे, दिया जलाएंगे, धूप दीप और भोग लगाकर पूजा कर लीजिए, प्रार्थना कर लीजिए और उसके बाद से थोड़ी सी जड़ केले के पौधे में से आपको लेकर आनी है। ठीक है, बहुत सारा नहीं खोदना है, जितनी आपको आवश्यकता है उतना ही लेकर आना है। और जड़ निकालने के लिए आप कोई धारदार चीज़ लेकर नहीं जाएंगे, आप एक लकड़ी ही, नुकीली सी लकड़ी ले लीजिए, उसी लकड़ी से मिट्टी हटाकर और थोड़ा सा जड़ लेकर आप घर आ जाएंगे और वहाँ पर प्रार्थना करके आएंगे कि आप इस मनोकामना से लेकर जा रहे हैं तो भगवान आप पर कृपा करें, आपकी मनोकामना को पूर्ण करें। और फिर इसके साथ ही एक और प्रार्थना की जाती है, जब भी हम वनस्पति से कुछ लेते हैं तो हमसे हमारा पुण्य भी जाता है। मतलब आप प्रार्थना करते हैं कि आपका वो कार्य पूरा हो जाए जिस कार्य के लिए आप लेकर जा रहे हैं, और फिर आपके पुण्य से हे वनस्पति देवता आपको उत्तम योनि की प्राप्ति हो, स्वर्ग की प्राप्ति हो। ठीक है, मतलब अगर आप किसी से भी कुछ लेते हैं तो कुछ तो देना पड़ता है, तो आपका कार्य बनेगा और उस पुण्य से उस वनस्पति को, उस वृक्ष को, उस पौधे को वनस्पति योनि से मुक्ति मिल जाए, इस प्रकार की प्रार्थना की जाती है कि आपको स्वर्ग की प्राप्ति हो, मेरा ये काम बना दीजिए। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको प्रार्थना करना है। अब आप वो जड़ लेकर घर आएंगे, अपने घर के मंदिर में आपको वो जड़ रखना है, एक पीला कपड़ा बिछाकर उसी पर आपको जड़ रखना है। इससे पहले जड़ को धो लीजिए, मिट्टी साफ कर लीजिए गंगा जल से। उसके बाद से पंचोपचार विधि से धूप दीप अक्षत पुष्प इत्यादि अर्पित करके और पूजा कर लीजिए उस जड़ की। और फिर भगवान से प्रार्थना कीजिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इस मंत्र का कम से कम 108 बार आपको जप करना चाहिए। आप चाहें तो 11 माला भी जप कर सकते हैं, क्योंकि देखिए जितना मंत्रों की शक्ति आप देंगे उतना ही अधिक प्रभावशाली वो जड़ बनती है। तो आप मंत्रों की संख्या अपनी इच्छा के अनुसार, अपनी समय के अनुसार निर्धारित कर सकते हैं। कम से कम 108 बार जरूर जपना है। इसके बाद आप उस जड़ का प्रयोग कर सकते हैं। आप अगर धन संचित करना चाहते हैं तो अपने घर में जहाँ पर गल्ला है, तिजोरी है, वहाँ रख सकते हैं, पीले कपड़े में बांधकर।
इसके अलावा अगर आपको शिक्षा से संबंधी परेशानी आ रही है, बच्चों को पढ़ाई में कोई दिक्कत आ रही है, तो पीले कपड़े में ही बांधकर आप उनके हाथ में बांध सकते हैं, दाहिने हाथ में, गले में धारण करवा सकते हैं चाहे तो। संतान से संबंधी, विवाह से संबंधी कोई परेशानी है, विवाह नहीं हो पा रहा है या फिर संतान नहीं हो पा रही है, दाम्पत्य जीवन में परेशानी है, तो ऐसी अवस्था में आप अपने दाहिने हाथ में पीले कपड़े में करके बांध सकते हैं। देखिए, कहा जाता है कि पुखराज धारण करना चाहिए बृहस्पति से संबंधी परेशानी के लिए, लेकिन पुखराज बहुत महंगा है, सब तो अफोर्ड भी नहीं कर पाते हैं। ऐसे में ये बहुत सस्ता उपाय होता है, मतलब ये तो फ्री का उपाय है और इससे आपको पुखराज से भी अधिक फायदा मिलता है। दूसरी चीज़, पुखराज धारण करने के लिए हमें हमेशा अपनी कुंडली दिखानी पड़ती है। अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति कारक हैं तभी आप पुखराज धारण कर सकते हैं, लेकिन ये केले के जड़ वाला उपाय कोई भी कर सकता है, इसके लिए कुंडली दिखाने की आवश्यकता भी नहीं होती है। अब जैसे बहुत से भक्तों के प्रश्न आएंगे कि हमारे घर में ही केले का पौधा है तो क्या हम घर में ले सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल ले सकते हैं, जड़ ही तो चाहिए, आप कहीं से भी ले सकते हैं। दूसरा प्रश्न आता है कि अगर हमने पहले का ही केले का जड़ धारण कर रखा है तो उसका क्या करें? तो देखिए, अगर आपने पहले से जड़ धारण कर रखा है या घर में धन रखने के स्थान पर केले की जड़ पहले से रखी हुई है तो फिर अभी आपको जड़ लाने की आवश्यकता नहीं है। फिर आप क्या करेंगे कि उस जड़ को निकाल लीजिए जहाँ भी आपने रखा है या पहन रखा है तो उसे, और फिर गंगा जल का छींटा देकर शुद्ध कर लीजिए और मंदिर में एक पात्र में रखकर और उसका शुद्धिकरण करने के बाद धूप दीप दिखाकर पूजा कर लीजिए और फिर वहाँ बैठकर आप भगवान श्री हरि विष्णु के मंत्र का जप कर लीजिए या बृहस्पति देव के मंत्र ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः इस मंत्र का भी जप कर सकते हैं। दोनों में जो भी आपको ठीक लगे। मंत्र जप करना आवश्यक है क्योंकि मंत्रों की ही ऊर्जा होती है, उसमें जो हम देते हैं ऊर्जा वही हमें प्राप्त होती है। तो इस प्रकार से शुद्धिकरण करके उस जड़ का और उसे फिर से आप धारण कर सकते हैं, फिर से अपने घर में धन रखने के स्थान पर चाहे तो रख सकते हैं। अब एक और प्रश्न आता है कि अगर हमें एक से अधिक लोगों को धारण करवाना हो तो क्या हम ले सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल ले सकते हैं। आप अपनी इच्छा के अनुसार थोड़ी ज़्यादा मात्रा में जड़ लेकर आ सकते हैं, उसकी पूजा कर सकते हैं और जिसे भी धारण करना हो, जैसे परिवार में कई लोगों को भी धारण करना हो, घर में धन रखने के स्थान पर भी रखना हो, तो बिल्कुल आप ले सकते हैं। एक प्रश्न आता है कि महिलाएं के साथ में धारण करें। देखिए, कोई भी धारण करेगा, इस जड़ को दाहिने हाथ में ही धारण किया जाता है, पुरुष या फिर स्त्री जो भी धारण करे अपने दाहिने हाथ में ही धारण करे। एक प्रश्न आता है कि पीरियड्स में क्या हम इसे उतार कर रख दें? नहीं, देखिए ऐसा करने की आवश्यकता नहीं है। कई बार तो हमें पता भी नहीं होता है, पीरियड्स आ जाते हैं तो फिर आप कैसे उतार सकते हैं? तो आप धारण किए रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप जब शुद्ध होते हैं, आपके शरीर में जितनी भी चीज़ें आपने धारण कर रखी होती हैं सभी चीज़ें शुद्ध हो जाती हैं, तो ऐसा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आप धारण करके रख सकते हैं हमेशा। लेकिन हाँ, अगर सूतक पातक में आप जा रहे हैं तो आप ज़रूर निकाल कर रख दीजिए, फिर आने के बाद पूजा करके और फिर आप इसे धारण कर सकते हैं किसी भी गुरुवार के दिन। मतलब सूतक पातक तो आपको पता है कि आप सूतक में जा रहे हैं, पातक में जा रहे हैं, ऐसी अवस्था में आप निकाल कर रख सकते हैं, क्योंकि सूतक पातक में ये जड़ अशुद्ध हो जाएगी, फिर आपको दोबारा ही जड़ लेनी पड़ेगी, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। बाकी पीरियड्स के लिए आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तो ये सभी उपाय जो मैंने आपको बताए हैं, ये सभी उपाय गुरु पुष्य नक्षत्र में आपको जरूर करना चाहिए। जब भी गुरु पुष्य नक्षत्र आता है आप ये उपाय कर सकते हैं। इसके अलावा मंत्रों का जप अधिक से अधिक संख्या में कीजिए। कोई भी मंत्र आप जप सकते हैं, मतलब जैसी भी आपकी मनोकामना हो, जैसे कि अगर आपकी धन प्राप्ति की कामना है तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ आप कर सकते हैं, लक्ष्मी मंत्र का जप आप कर सकते हैं, संतान प्राप्ति की कामना है तो संतान गोपाल मंत्र का जप कर सकते हैं, विवाह की कामना है तो कात्यायनी मंत्र का जप कीजिए। आप जो भी मंत्र आज जपेंगे वो मंत्र आपके लिए हमेशा शुभ फल देने वाला हो जाएगा और बहुत जल्दी सिद्ध हो जाता है। मतलब गुरु पुष्य नक्षत्र में जपा गया मंत्र सिद्ध हो जाता है, इसलिए आप कोई भी मंत्र इस समय में सिद्ध कर सकते हैं। बहुत से भक्तों के प्रश्न आएंगे, क्या हनुमान चालीसा सिद्ध कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। और अगर आपने गुरु से मंत्र की दीक्षा ले रखी है तो आपको आज के दिन गुरु मंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जप करना चाहिए, अपने इष्ट देवता के मंत्रों का जप करना चाहिए, क्योंकि आज का दिन अत्यंत श्रेष्ठ है, शुभ फल देने वाला है। तो प्रयास कीजिए आज मंत्रों का जप करें, ठीक है। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। बाकी आपका कोई भी प्रश्न हो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, जैसे ही मुझे समय मिलेगा आपके प्रश्नों का उत्तर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ये है आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपके लिए उपयोगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा भक्तों तक शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोगों को भी इस वीडियो का लाभ प्राप्त हो। बहुत से लोगों को गुरु पुष्य नक्षत्र का पता भी नहीं होता है। अगर आप ये वीडियो शेयर करेंगे, कुछ लोग भी उपाय करते हैं, कुछ लोगों के जीवन में भी परिवर्तन आता है, तो निश्चित ही उनकी दुआएं आपको प्राप्त होती हैं और आपके जीवन में बदलाव फिर निश्चित हो जाता है। मतलब किसी भी पुण्य का फल हमें दशांश तो मिलता ही है, तो आप किसी का भला करेंगे आपका भला तो निश्चित ही होगा। तो जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए और आप स्वयं तो ये उपाय ज़रूर कीजिए, सारे उपाय कर लीजिए, एक से अधिक उपाय भी कर सकते हैं, सारे उपाय भी कर सकते हैं। मतलब कोई भी उपाय ऐसा नहीं है जो अगर आप एक साथ करते हैं तो आपको दिक्कत होगी। ये शुभ कर्म है, अगर आप सारे करते हैं तो उसका लाभ आपको और भी अधिक प्राप्त होगा। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे।